हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। और आज जैसा कि आप देख सकते हो गुरुवार है और मार्केट जो है यहाँ पे ऊपर खुला है। बैंक निफ्टी की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो 36,450 के आसपास अभी मार्केट चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको जो ट्रेड लेना है वो आप देख सकते हो अभी छत्तीस पाँच सौ का पुट हम यहाँ पे लेंगे, ठीक है, क्योंकि गुरुवार है, एक्सपायरी का दिन है, तो 500 का पुट हमको यहाँ पे अच्छे रेट पे मिल रहा है। तो 231 अभी वैल्यू चल रहा है, 230 पे मान लो हम यहाँ पे एंटर करते हैं, 230 पे अगर हम चाहें तो बाय कर सकते हैं। 229 फिलहाल चल रहा है और यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं कि हमने 230 पे यहाँ पे बाय कर लिया है, ठीक है। तो अभी 225 चल रहा है, मतलब हमको थोड़ा बहुत यहाँ पे लॉस हो रहा है, आपको यहाँ पे देखते रहना है। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 230 में हम यहाँ पे एंटर किए हैं और यहाँ पे जैसे ही 250 होगा हम यहाँ पे बेच देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो दो सौ पच्चीस अभी चल रहा है, हमने मतलब 230 में लिया था तो पाँच रुपये के हिसाब से अभी यहाँ पे लगभग दस रुपये का यहाँ पे लॉस हो रहा है, मतलब कि देखो 220 हो गया अभी, तो दस रुपये का लॉस हो रहा है, मतलब ढाई सौ रुपये यहाँ पे लॉस हो गया है। आप जैसा कि जानते हो यहाँ पे हम बाई करने जाएंगे तो एक जो क्वांटिटी है, मतलब एक लॉट में हमको 25 क्वांटिटी कम से कम लेना होता है, तो यहाँ पे हमने 25 क्वांटिटी लिया हुआ है और यहाँ पे हमको 8-9 पॉइंट यहाँ पे लॉस जो है वो देखने को मिल रहा है, मतलब दो सौ ढाई सौ रुपये करीब करीब लॉस अभी हमारा चल रहा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं इसको लॉस को थोड़ा सा मतलब थोड़ा कैरी तो करना पड़ता है क्योंकि 230 में हमने लिया हुआ है। अभी देखो 225 हो गया है, 250 में हम इसको बेचेंगे, ठीक है। 225 अभी भी चल रहा है, 225, 26, 24, ठीक है। तो 250 में हम यहाँ पे बेचेंगे। अब मार्केट 250 यहाँ से जाएगा, ये ज़रूरी है क्या? बिल्कुल भी ऐसा ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, मतलब पुट हो सकता है, मार्केट नीचे जा सकता है यहाँ से। और यही है zero to hero trade, क्योंकि zero to hero में कैसा होता है, आज गुरुवार का दिन है, अगर मान लो नीचे नहीं जाता है मार्केट तो हमारा पूरा जो पैसा है यहाँ पे वो ज़ीरो में भी कन्वर्ट हो सकता है, और अगर मार्केट यहाँ से नीचे चले गया तो बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसा कि आप देख सकते हो 219, 220 तक गया था, अभी 228 पे वापस से आ चुका है मार्केट। तो अगर हम 220 में लिए रहते तो प्रॉफिट होता, लेकिन अभी फ़िलहाल 230 में हमने लिया हुआ था क्योंकि मार्केट लग रहा था हमको कि यहीं से नीचे आना चाहिए। और आप देख सकते हो थोड़ा बहुत यहाँ पे नीचे आ गया, 235 हो गया है, बट हम 250 में मार्केट से निकलेंगे। अभी फ़िलहाल हमको प्रॉफिट हो रहा है, एक टाइम पे लॉस हो रहा था 250 का, अभी यहाँ पे 70-75 रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि जब 3 पॉइंट यहाँ बढ़ता है तो 25 से इंटू अगर हम 3 कर देते हैं तो यहाँ पे हमको 75 का प्रॉफिट मिलता है। और अब वापस से आप देख सकते हो 220 22 हो चुका है, 25 26 28, ठीक है। कितना जल्दी जल्दी यहाँ पे प्राइस चेंज हो रहा है आप देख सकते हो। अभी मार्केट देखते हैं कहाँ पे है, वही 36,450 के आसपास में मार्केट है। तो जैसे ही यहाँ पे मार्केट नीचे गिरता है, यानी कि मार्केट नीचे आकर के करीब करीब छत्तीस चार सौ के नीचे जैसे ही जाएगा ना, तो वैसे हमको प्रॉफिट होना अच्छा खासा स्टार्ट हो जाएगा। दो सौ पचास रुपये तक हमारा प्रीमियम यहाँ पे पहुँचेगा। आप अभी भी देख सकते हो हमको यहाँ पे थोड़ा बहुत लॉस हो रहा है, दो सौ ढाई सौ का लॉस हो रहा है। एक टाइम पे प्रॉफिट हो रहा था सत्तर पचहत्तर का, अगर हम चाहते तो यहाँ पे प्रॉफिट लेकर के निकल सकते थे, लेकिन हमारा टारगेट जो है वो कितना का है, 250 का, ठीक है। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करेंगे 250 जाने का। अभी आप देख सकते हो वापस से हम प्रॉफिट में आ चुके हैं, 32 हो गया यहाँ पे, लेकिन 250 जाने का हमको वेट करना है। मार्केट हम देख रहे हैं यहाँ पे सिर्फ 8 पॉइंट यहाँ पे मार्केट गिर रहा है, ठीक है। 250 से यहाँ पे देखो वापस से 250 के आसपास आ गया, तो अभी 50 भी पार कर चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्रीमियम हमको 225 अभी भी मिल रहा है, ठीक है। तो प्रॉफिट तो फिलहाल नहीं है, लेकिन थोड़ा सा वेट करना ज़रूरी है। शेयर मार्केट एक ऐसा चीज़ है ना जहाँ पे अगर आपको कॉन्फिडेंस है पूरा मार्केट के बारे में, आपको नॉलेज है, तो वेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम चाहें यहाँ पे तो 2-3 रुपये लॉस लेके निकल सकते हैं या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट भी निकल सकते हैं, बट हमको यहाँ पे पूरा पूरा उम्मीद है मार्केट यहाँ से नीचे ज़रूर आएगा और एक अच्छा खासा प्रॉफिट हमको मिलेगा। यानी कि 250 में अगर हम जाते हैं तो 20 रुपये के हिसाब से 20 इंटू ट्वेंटी फाइव अगर हम कर दें तो यहाँ पे हमको 500 रुपये का प्रॉफिट मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आप टाइम देख सकते हो, मार्केट के खुले हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, नौ बज के पंद्रह मिनट में मार्केट खुला था और नौ बज के बाईस मिनट हो रहा है, मतलब 7 मिनट हुए हैं और 7 मिनट में हमको यहाँ पे प्रॉफिट कोई खास तो नहीं हो रहा है, सिर्फ वही 3-4 रुपये का हो रहा है, मतलब कि लगभग लगभग 100 रुपये के प्रॉफिट में अभी हम चल रहे हैं। लेकिन फिर भी हमको निकालना कब है, 250 पे। तो एक मैंने टारगेट रखा हुआ है 250 का, जैसे ये 250 जाएगा, छत्तीस पाँच सौ का पुट 250 जाएगा तो उसके बाद में हम यहाँ पे एग्जिट कर जाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं क्योंकि अभी तो मार्केट ऐसा कोई खास मूव हो नहीं रहा है। चाहे तो हम कॉस्ट टू कॉस्ट में निकल सकते हैं, लेकिन 250 मैंने रखा हुआ है क्योंकि मैं मार्केट को रिसर्च करता हूँ, देखता हूँ चार्ट वगैरह के पैटर्न वगैरह सभी चीज़ें मैं देखता हूँ, तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाना चाहिए, ठीक है। तो एक तरह से अगर देखा जाए तो 230 में घुसना हमारा ओके था, परफेक्ट था। अगर हम चाहते तो 220 में घुसते तो यहाँ पे हमको 250-300 का प्रॉफिट होता और निकल जाते, लेकिन अभी भी 2-3 रुपये प्रॉफिट हो रहा है, 2-3 रुपये लॉस हो रहा है, ठीक है। उतना कोई खास बड़ा प्रॉफिट तो हो नहीं रहा है, लेकिन अगर हमने घुस हम घुसे हैं यहाँ पे 230 में हमने परचेस किया हुआ है तो ऑब्वियसली कुछ सोच के परचेस किए हैं। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से कॉस्ट टू कॉस्ट निकल सकता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि मार्केट डेफिनेटली यहाँ से नीचे जाएगा, तो इस वजह से मैं अभी इसे बेच नहीं रहा हूँ। थोड़ा सा वेट और कर लूँगा। अभी देख सक-, देख सकते हो आप नौ बज के तेईस मिनट यहाँ पे हो गया है, मतलब 8 मिनट मार्केट को खुले हुए हो गया है, 2-3 मिनट हमको यहाँ पे ट्रेड लिए हुए भी हो गया है। तो अभी देख सकते हो 35 तक चले गया है यहाँ पे प्राइस, ठीक है। हम 50 का वेट कर रहे हैं, मतलब 15-17 रुपये और यहाँ पे बढ़ेगा, 2.38 हो चुका है, ठीक है। तो हम यहाँ पे देख सकते हो आप प्राइस किस तरह से यहाँ पे चेंज हो रहा है और क्यों हम यहाँ पे घुसे थे, क्यों हम मन-, मतलब यहाँ पे 230 में घुसे। अभी देखो 241 हो चुका है, बहुत जल्दी हमारा टारगेट 250 का हिट होने वाला है। अगर आप चाहो तो 250 का टारगेट भी यहाँ पे लगा सकते हो, मैंने वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है कि किस तरह से आपको टारगेट लगा करके बेचना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमको थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो रहा था, 10 रुपये तक का प्रॉफिट हुआ था, मतलब 250 रुपये यहाँ पे बने थे हमारे।
लेकिन वो वापस से यहाँ पे डाउन हो गया। मार्केट को देखते हैं तो यहाँ पे देखो 40 के आसपास ही मार्केट है, मार्केट नीचे जाने का बिल्कुल भी नाम नहीं ले रहा है। इसी वजह से क्या होता है ना, बहुत सारे लोग यहाँ पे डर जाते हैं, उनको लगता है कि मार्केट अब नीचे जाएगा या नहीं, और वो थोड़ा बहुत मतलब कम प्रॉफिट में निकल जाते हैं कई बार, या फिर कई बार क्या होता है थोड़ा सा लॉस ले लेते हैं या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट में निकल जाते हैं। लेकिन अगर आपको कॉन्फिडेंस है तो वेट करो, मार्केट आपको डेफिनेटली मूव देगा। और यहाँ पे देख सकते हो हमको लॉस जो है वो थोड़ा और भी ज़्यादा हो चुका है, यानी कि अभी प्रॉफिट हो रहा था अच्छा खासा, वापस से 220 के आसपास यहाँ पे मार्केट आ चुका है, ठीक है। <clears throat> तो देख सकते हो आप 220, 222 ऐसे ही चल रहा है फिलहाल मार्केट। तो हम बस वेट ही कर रहे हैं, कॉस्ट टू कॉस्ट में हमें नहीं निकलना है, क्योंकि पूरा पूरा उम्मीद यहाँ पे ये है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा। और देख सकते हो नीचे आ भी रहा है, ठीक है। लेकिन आज गुरुवार का दिन है ना, तो प्रीमियम उतना कोई खास मिलेगा नहीं, इसलिए हमने छत्तीस पाँच सौ का लिया हुआ है यहाँ पे कि प्रीमियम हमको अच्छा खासा मिले। मार्केट जस्ट थोड़ा सा नीचे जाता है, 40 के नीचे जाता है, फिर वापस से 45-50 के आसपास आ जा रहा है। तो कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मार्केट देखो नीचे जाने का ट्राई तो कर रहा है, मतलब 40 के नीचे जा रहा है बार बार, बट वापस से यहाँ पे कवर भी कर रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 33-34 रुपये वापस से हो गया है, ठीक है। तो थोड़ा सा और वेट करेंगे, मार्केट को नीचे जाने देंगे। यहाँ पे देखो थोड़ा थोड़ा नीचे जा रहा है मार्केट, और नीचे जाने के बाद वापस से ऊपर आ रहा है। तो हमने यहाँ पे 230 में ही क्यों लिया मैं, ठीक है, चाहता तो मैं 220 में भी ले सकता था, लेकिन 230 में ही क्यों लिया और क्यों मुझे यहाँ पे कॉन्फिडेंस है कि 250 रुपये तक प्रीमियम यहाँ पे जा सकता है। ये सभी चीज़ अगर आपको सीखना है तो इसके लिए आपको टेक्निकल एनालिसिस करना आना चाहिए। किस वजह से मैं ये सभी ट्रेड लेता हूँ वो सभी कुछ आपको वीडियो में मैं आगे बताऊंगा, तो चैनल को आप सब्सक्राइब याद से कर लीजिए। आप देख सकते हो मार्केट यहाँ पे नीचे गया, प्रीमियम अगर हम देखें तो वापस से 238, 240, 42 तक हो गया है। 250 में हम यहाँ पे निकलने वाले हैं, देखो 44 तक भी हो चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ से नीचे भी जा सकता है मार्केट, 246 तक हो चुका था अभी, आप देख सकते हो लाइव है, सभी कुछ लाइव चल रहा है। 249, ठीक है, फाइनली 249 तक हम पहुंच चुके थे। 250 में सिर्फ एक रुपया बचा था, और देखो यहाँ पे मार्केट कितना जल्दी मूव किया, ठीक है। तो आप यहाँ पे बस देख सकते हो ये सभी चीज़ें कितना फटाफट मार्केट मूव कर रहा है। 249 तक गया था और वापस से फिर यहाँ पे नीचे आ गया है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी भी हम चाहें तो निकल सकते हैं, प्रॉफिट हमको हो रहा है 4-5 रुपए का, यानी 100 रुपये तक का प्रॉफिट हो रहा है। अगर 250 मार्केट लेकिन अभी तक गया नहीं है, मैंने जहाँ तक अभी देखा है 250 नहीं गया, 249 तो जा चुका था मार्केट, जैसा कि आपने लाइव यहाँ पे देखा। तो अभी भी हमको कॉन्फिडेंस है कि मार्केट आएगा नीचे, बट जितना ज़्यादा टाइम बीतेगा ना उतना ज़्यादा प्रीमियम यहाँ पे डाउन होते जाएगा। अगर एक बार भी मार्केट और 40 के ऊपर चले जाता है, जो 430 अभी चल रहा है ना, वो 440 अगर पार कर देता है तो यहाँ पे प्रीमियम हमारा बहुत कम हो जाएगा। लेकिन अगर ये 400 से नीचे चले जाए तो प्रीमियम हम, हमको 50 या 60 भी मिल सकता है, ठीक है। आप देख सकते हो 35-40 अभी भी चल रहा है, 49 ऑलरेडी हुआ था बट हमने यहाँ पे नहीं बेचा, ठीक है। तो देख लो यहाँ पे 427, 429 इस तरह से यहाँ पे प्रीमियम चल रहा है, वापस से 30 आ चुका है।
ओके, तो थोड़ा सा यहाँ पे वेट करते हैं, थोड़ा टाइम के लिए मैं वीडियो को यहाँ पे स्टॉप करता हूँ, थोड़ी देर वेट कर लेते हैं क्योंकि प्रीमियम यहाँ पे नहीं मिल रहा है उतना ज़्यादा और मार्केट भी इसी तरह से मूव कर रहा है, एक जगह पे स्टक हो रहा है जा करके, ना ही 20 पॉइंट ऊपर जा रहा है ना ही 20 पॉइंट जल्दी से नीचे आ रहा है। वापस से 41 हो गया प्रीमियम, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। देखो लॉस होना यहाँ पे स्टार्ट हो गया, 2.25 के नीचे आ गया मार्केट, सॉरी 2.20 के, 2.30 में हमने लिया हुआ था तो 2.20 22 यहाँ पे चल रहा है, तो थोड़ा सा हमको लॉस यहाँ पे वापस से हो रहा है। अगर हम चाहते तो आराम से निकाल सकते थे, लेकिन देखो मार्केट ऊपर आ गया और इस वजह से हमारा प्रीमियम यहाँ पे थोड़ा सा कम हो चुका है, ठीक है। बट नीचे जाएगा मार्केट, ऐसी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। फिलहाल तो चलो ऊपर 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 जा रहा है, बट नीचे डेफिनेटली जाएगा। और एक बार के लिए अगर हम 250 का टारगेट रखते तो क्या पता शायद वो टारगेट हिट भी हो गया रहता, क्योंकि यहाँ पे अपने सामने ही देखा 249 तक मार्केट जा करके आया है। मतलब लगभग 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 अगर बात करूँ तो पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट हमको हो रहा था, बट हमने यहाँ पे एग्जिट नहीं किया। कॉस्ट टू कॉस्ट हम एग्जिट कर सकते थे, पाँच सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट लेके एग्जिट एग्जिट कर सकते थे। तो बट मैं यहाँ पे सोच रहा हूँ कि आपको 250 पूरा दिखाऊं, उसके बाद ही मैं यहाँ मार्केट से एग्जिट करूँ। तो 250 तो अभी हुआ नहीं है, वापस से आप देख सकते हो दस रुपये का यहाँ पे लॉस चल रहा है, दस बारह रुपये का, ठीक है। और मार्केट को अगर आप देखोगे तो 50 के ऊपर जा चुका है वापस से, ठीक है। तो थोड़ा देर और वेट कर लेते हैं, 250 डेफिनेटली जाएगा ऐसा मुझे लगता है। तो बस वेट कर लेते हैं, देखते हैं नीचे जाता है या नहीं। तो थोड़ा सा वेट करते हैं, मैं वीडियो को थोड़ा देर के लिए आगे बढ़ा रहा हूँ। आप टाइम देख सकते हो दो बज के, सॉरी नौ बज के अट्ठाईस मिनट हो रहा है। थोड़ा सा यहाँ पे वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, थोड़े टाइम के लिए मैं यहाँ पे स्टॉप करता हूँ, होल्ड करता हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है। होल्ड करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। सो गाइस यहाँ पे हम वापस से आ चुके हैं और देख सकते हो आप टू फिफ्टी, टू फिफ्टी यहाँ पे हिट हो गया, two fifty one, two fifty five, ठीक है। और मैंने जस्ट अभी होल्ड किया था, एक डेढ़ मिनट के अंदर अंदर ही यहाँ पे प्राइस जो है वो बढ़ गया है, 255 यहाँ पे हो चुका है, 250 हमने हिट कर लिया। और आप देख सकते हो यहाँ पे मैं कितना देर तक यहाँ पे होल्ड किया। देखो वापस से यहाँ पे प्राइस जो है वो कम हो रहा है धीरे धीरे, बट हमारा टारगेट था 250 का और ये 255 तक जा चुका है। मार्केट आप देख लो कहाँ पे है, 400 के नीचे मार्केट फाइनली यहाँ पे आ चुका है। और कितने देर में आया है, हमने यहाँ पे ट्रेड जो लिया था उसके बारे में आप टाइमिंग देख सकते हो, ज़्यादा देर का फर्क नहीं है और बहुत जल्दी मार्केट हमारे प्राइस तक यानी कि 256 अभी आ चुका वापस से। आप देख सकते हो तो कितना ज़्यादा कॉन्फिडेंस था मुझे यहाँ पे, आप वो चीज़ को नोटिस करो कि 230 में मैंने खरीदा, प्राइस यहाँ पे हमको पंद्रह रुपये तक दिखा था, अठारह रुपये पंद्रह रुपये तक, यानी दो सौ अठारह रुपये तक दिख रहा था, जिसमें मुझे लगभग लगभग यहाँ पे साढ़े चार सौ पाँच सौ तक का लॉस भी हो रहा था। बट फिर भी मुझे कॉन्फिडेंस था और इसलिए मैंने यहाँ पे होल्ड किया हुआ था। होल्ड करने का रीज़न क्या था और किस तरह से मुझे इतना कॉन्फिडेंस आया कि मार्केट नीचे डेफिनेटली यहाँ से जाने वाला है, वो सभी कुछ के बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए तो डेफिनेटली मैं आपको ये वीडियो बना करके दूंगा। लेकिन उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करो, ताकि आने वाले जो वीडियोस हैं किस तरह से यहाँ पे आप कॉन्फिडेंट रहोगे कि मार्केट यहाँ पे आपको ऊपर ही जाएगा। आपने जो ट्रेड लिया हुआ है वो एक बार आप एनालिसिस करके ले चुके हो, उसके बाद में जो आपका टारगेट है वो टारगेट मार्केट अचीव करेगा ही अगर आपकी एनालिसिस सही है तो।
ठीक है, तो क्या क्या होता है ये सभी चीज़ आपको मैं वीडियो में बताऊंगा, तो आप चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर लेना। अभी अभी, अभी भी आप देख सकते हो 234 का यहाँ पे प्राइस चल रहा है। मार्केट को अगर देखें तो वापस से 400 के ऊपर आ गया है, लेकिन मैंने यहाँ पे बोला था ना कि छत्तीस चार सौ से नीचे जाएगा मार्केट, तो नीचे मार्केट मूव भी गया और हमको पचास रुपये से ज़्यादा मिला। अभी फिलहाल ये 230 के आसपास वापस से चल रहा है। तो यहाँ पे हमारा टारगेट अचीव हो चुका है, बहुत जल्दी यहाँ पे टारगेट अचीव हो गया। 10 से 12 मिनट का ये वीडियो बना है और हमने अपना टारगेट यहाँ पे अचीव कर लिया। तो इसी तरह की वीडियोस के लिए आप आगे बने रहो चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और हाँ, साथ ही साथ अगर आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा Telegram लिंक है, आप Telegram पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। Telegram चैनल पे मैं आपको कॉल और पुट देता हूँ कि कौन से प्राइस में कौन सा कॉल या कौन सा पुट आपको लेना चाहिए जो कि आपके लिए बेनिफिट हो सकता है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मार्केट यहाँ से वापस से नीचे जाएगा, ठीक है। तो आपको सभी चीज़ें आपको Telegram ग्रुप में मिलेगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। Thank you so much for watching. जय हिंद, वंदे मातरम। वापस से दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो प्राइस जो है 247 फिर से चल रहा है, ठीक है। तो वापस से 245, 246 तक चल रहा है प्राइस। तो अभी भी हम प्रॉफिट में ही हैं, तो 230 में ही मैंने लिया था। तो बस यही सभी चीज़ें हैं दोस्तों। अगर आप मार्केट सही से देखते हो, सही से आपका नज़रिया है अगर मार्केट में, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे प्रॉफिट जो है वो होगा। चलिए दोस्तों मिलता हूँ। Thank you so much for watching this video.